हेलो एवरीवन, आप सभी का हमारे चैनल में हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं Himachal Pradesh JBT entrance exam 2022 के बारे में। तो दोस्तों, ये जो वीडियो है आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाली है, क्योंकि इसमें हमारे मेन पॉइंट्स कौन-कौन से रहेंगे। सबसे पहले हम ये चीज़ जानेंगे कि जो भी हमने पब्लिक से रिएक्शंस लिए हैं उनके अकॉर्डिंग जो हमारा एग्ज़ाम का लेवल है वो किस तरह का रखा गया है, या एग्ज़ाम के लेवल के बारे में जो पब्लिक है उन्होंने क्या ओपिनियन दिया है, जो भी कैंडिडेट्स हैं जिनसे हमने एग्जामिनेशन के बाद रिएक्शंस लिए हैं उनका यहाँ पे क्या कहना है कि ये जो हमारा एग्ज़ाम है क्या ईजी है, क्या मॉडरेट है, क्या ये हार्ड लेवल का रखा गया था। उसके अलावा दोस्तों एक और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि इंस्टाग्राम पे जो कैंडिडेट्स हैं वो अभी से ही पूछ रहे हैं। तो दोस्तों उनका कौन सा क्वेश्चन है कि कितने नंबर वालों का यहाँ पे सरकारी या प्राइवेट नंबर पड़ सकता है, कितने नंबर वालों को सरकारी सीट मिल सकती है, कितने नंबर वालों को प्राइवेट सीट मिल सकती है। तो इस क्वेश्चन का आंसर भी आपको वीडियो के एंड तक मिल जाएगा। दोस्तों वीडियो इंफॉर्मेटिव होने वाली है, वीडियो में शुरू से लेकर एंड तक बने रहे। और दोस्तों अगर आपको कोई भी डाउट हो या आपने जेबीटी एंट्रेंस एग्जाम 2022 से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन पूछना हो तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज भी कर सकते हो। इंस्टाग्राम आईडी का जो नेम है वो मैं फर्स्ट कमेंट में पिन कर दूंगा। तो दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले हम बात करेंगे आज के एग्ज़ाम के लेवल के बारे में। तो देखिए दोस्तों, जहाँ तक हमने पब्लिक से रिएक्शंस लिए हैं, हमारा सीधा क्वेश्चन ये था कि ये जो आज का हमारा पेपर है इसका जो लेवल है आपको किस तरह से लग रहा है। तो मैं यहाँ पे दोस्तों आपके सामने कुछ एक आंकड़े रखता हूँ। तो यहाँ पे 40% दोस्तों ऐसे कैंडिडेट्स हैं जिनका सीधे तौर पे यही कहना है कि ये जो हमारा एग्ज़ाम है वो मॉडरेट लेवल का रखा गया था। मॉडरेट को हम मीडियम कहते हैं, ना ज़्यादा ईजी और ना ही ज़्यादा टफ, ठीक है। 40% ऐसे कैंडिडेट्स हैं जिन्होंने यहाँ पे जो लेवल है उसको मॉडरेट बताया है। उसके अलावा दोस्तों मैं आपको बता दूँ 35% ऐसे कैंडिडेट्स हैं, 35% ऐसे कैंडिडेट्स हैं जिनका सीधे तौर पे ये कहना है कि ये जो हमारा एग्ज़ाम है इसका जो लेवल है वो हार्ड रखा गया है, ठीक है दोस्तों। कितने परसेंट हो गए हमारे? 75%। अभी हमारे पास रहे 25%। ये ऐसे कैंडिडेट्स हैं जिनका सीधे तौर पे कहना है कि ये जो हमारा एग्ज़ाम है ये इजी लेवल का रखा गया है। तो देखिए दोस्तों यहाँ तक हमने ये जो आपका एग्ज़ाम है उसको एनालाइज किया है। तो जो प्लस टू वाले कैंडिडेट्स हैं जिनकी अभी प्लस टू क्लियर हुई है उनके लिए ये जो एग्ज़ाम का लेवल है वो हार्ड हम कह सकते हैं, क्योंकि दोस्तों उनकी जो तैयारी है वो उस तरीके से ही हुई होती है, ठीक है। तो जो प्लस टू के कैंडिडेट्स हैं उनके लिए ये जो आपका एग्ज़ाम है वो हार्ड था। और जो ऐसे कैंडिडेट्स हैं जो आफ्टर ग्रेजुएशन ये जो टेस्ट है उसको दे रहे हैं तो उनके लिए ये जो एग्ज़ाम था वो ईजी था। तो यहाँ से हम समझ गए कौन से कैंडिडेट्स के लिए जो एग्ज़ाम है वो इजी था, कौन से कैंडिडेट्स के लिए जो एग्ज़ाम है वो यहाँ पे टफ था। ठीक है दोस्तों, अभी हम जानेंगे कौन सा ऐसा मैजिक नंबर है जो आपको प्राइवेट या सरकारी सीट दिलवा सकता है। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे सबसे पहले एक दो चीज़ें हमने डिस्कस करनी थी। हमें ये चीज़ पता लग गई कि ये जो हमारा एग्ज़ाम है, अगर हम उसके लेवल की बात करें तो उसका जो पलड़ा है प्यारे दोस्तों वो मॉडरेट की तरफ झुका हुआ है। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे मैं आपको मॉडरेट का सबसे पहले आंकड़ों में परिवर्तित करके बताता हूँ। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे अगर हम बात करें मॉडरेट की, तो अगर आपके 60 नंबर आ रहे हैं, ठीक है, अगर आपके 100 में से 60 नंबर आ रहे हैं तब हम जो लेवल है उसको मॉडरेट कहेंगे। अगर आपके 70 या 70 प्लस आ रहे हैं तो उसको हम इजी कहेंगे। और उससे पीछे दोस्तों अगर आपके 50 से नीचे आ रहे हैं, ठीक है, अगर आपके जो नंबर हैं वो यहाँ पे 45 से नीचे आ रहे हैं तो उसके लिए जो हमारा एग्ज़ाम है वो टफ रहता है। ठीक है दोस्तों, तो हमने यहाँ पे समझा इजी कौन सा लेवल, इजी लेवल को हम कितने मार्क्स में कन्वर्ट कर सकते हैं। अगर हम मॉडरेट की बात करें तो उसके आंकड़े क्या आ सकते हैं, और अगर हम टफ की बात करें तो उसके आंकड़े क्या रहते हैं। ठीक है दोस्तों, तो अभी हम डिस्कस करेंगे कौन सा ऐसा मैजिकल नंबर है जिससे आपको सरकारी सीट मिल सकती है या प्राइवेट सीट मिल सकती है। तो यहाँ पर सबसे पहले दोस्तों हम बात करेंगे सरकारी सीट की। तो अगर हम बात करें इसके लिए एक दो चीज़ों का होना ज़रूरी है। सबसे पहले एग्ज़ाम का लेवल जो कि हमें पता है, उसके अलावा जो कैंडिडेट्स हैं उन्होंने कितने यहाँ पे जो कैंडिडेट्स हैं वो एग्जामिनेशन में पहुँचे थे। तो यहाँ पे मैं आपको बता दूं दोस्तों, जो हमारे ट्वेंटी थाउजेंड एडमिट कार्ड्स है वो हिमाचल प्रदेश स्कूल शिक्षा बोर्ड के द्वारा जारी किए गए थे। इनमें से यहाँ पे जो हमारे चार पाँच चार पाँच पाँच हज़ार ऐसे कैंडिडेट्स रहेंगे जो कि एबसेंट रहे होंगे। ठीक है दोस्तों, हमेशा ऐसा ही होता है, कभी भी इसकी जो अटेंडेंस है वो हंड्रेड परसेंट नहीं गई। आप चाहे किसी भी टेस्ट की बात कर लो, जो अटेंडेंस है वो इतनी ही रहती है। ठीक है दोस्तों, तो अभी हमारे पास कितने कैंडिडेट्स बच गए यहाँ पे, पंद्रह हज़ार। तो पंद्रह हज़ार जो कैंडिडेट्स हैं उनमें से जो हमारा मॉडरेट लेवल वाले कैंडिडेट हैं वो यहाँ पे हमें ज़्यादा देखने को मिलेंगे। ठीक है दोस्तों, ऐसा नहीं है कि हर एक कैंडिडेट के लिए जो हमारा एग्ज़ाम है वो ईजी रहा होगा। मैंने आपको पहले ही क्लियर करा है, जो जो कैंडिडेट्स हैं जिन्होंने ग्रेजुएशन वगैरह कर रखी है उनके लिए यहाँ पे जो एग्ज़ाम है वो ईजी रहा होगा। अभी दोस्तों हम आते हैं यहाँ पे कितने नंबर वाले जो कैंडिडेट्स हैं उनको सरकारी सीट मिल सकती है। तो यहाँ तक हमने एग्ज़ाम को एनालाइज किया है, इसके हर एक पार्ट को एनालाइज किया है। तो मैं आपको बता दूं दोस्तों, अगर आपके 60 नंबर बन रहे हैं, ठीक है, अगर आपके यहाँ पे कितने नंबर बन रहे हैं 60, तो आप निश्चिंत हो जाइए। आप भी चाहे किसी भी कैटेगरी से हो, चाहे आप जनरल से हो, चाहे आप एससी से, एसटी से या किसी भी कैटेगरी से क्यों ना हो, अगर आपके 60 नंबर है तो आपको 100% यहाँ पे सरकारी सीट मिल जाएगी। अगर हम बात करें प्राइवेट सीट की, तो प्यारे दोस्तों अगर आपके यहाँ पे फिफ्टी फिफ्टी फोर से लेकर फिफ्टी फाइव तक नंबर है, तो आपको जो प्राइवेट सीट है वो आसानी से मिल जाएगी। तो दोस्तों अभी जो चीज़ें हैं हम एग्ज़ाम के लेवल के ऊपर डिस्कस कर रहे हैं, आगे चल के जो आपकी कट ऑफ है वो अलग अलग कैटेगरी वाइज क्या रहने वाली है, इससे रिलेटेड जो वीडियो है वो मैं कल चीज़ों को एनालाइज करके लाऊंगा। तो अभी के लिए यही है, अगर आपके 55 नंबर है, चाहे आप जनरल में हो या किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करते हो, तो आपको प्राइवेट सीट जो है वो हंड्रेड परसेंट मिल जाएगी। इसके अलावा दोस्तों अगर हम एग्ज़ाम के लेवल के अकॉर्डिंग सरकारी सीट की बात करें तो अगर आपके 60 नंबर है तो आपको 100 परसेंट यहाँ पे सरकारी सीट मिल जाएगी। तो दोस्तों उम्मीद है जो भी आपके क्वेश्चंस हैं उनका आंसर आपको मिल गया होगा। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें। प्यारे दोस्तों thank you. जय हिंद, जय भारत, जय हिमाचल।